दोस्तों, आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज के इस वीडियो में बात करेंगे यहाँ पर इंडिया वर्सेस न्यूजीलैंड के बीच जो है लास्ट टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाना है। इस मुकाबले के लिए आज के इस वीडियो में बना के देंगे ब्रिंग प्रोडक्शन। तो सबसे पहले तो यदि आप सभी चैनल पर नए हैं तो चैनल के लिए सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर लेना। तो हमारे चैनल पर सिर्फ आपके लिए dream 11 से रिलेटेड ही वीडियो मिलती हैं और आज के इस वीडियो में बताएंगे आपके लिए ब्रिंग प्रोडक्शन, तो जो कि लास्ट t20 मुकाबला खेला जाना है। तो इस मुकाबले में जो हमारा टारगेट रहेगा वो यह रहेगा कि हम अच्छे से अच्छे आपके लिए विनिंग प्रोडक्शन बना के दें। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर आपके लिए बता देते हैं, आपने एक चीज़ का गौर किया होगा कि जो तीनों दोनों t20 मुकाबले खेले गए इसमें जो हमारे जो बॉलर्स हैं उनका अहम योगदान रहा, जो कि यहाँ पर स्पिन बॉलर हैं उन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया और हर मुकाबले में जो फर्स्ट रैंक जिस बंदे की लगी है एक करोड़ रुपए जिसने विनिंग किए हैं, उसमें ज़्यादातर स्पिन बॉलर ही उस प्रोडक्शन में शामिल थे। तो आज की इस वीडियो में भी हम ऐसी कुछ प्रोडक्शन बनाने वाले हैं। सबसे पहले तो आपके लिए हम बता देते हैं कि जो दूसरा t20 मुकाबला खेला गया उसमें टॉस जीता था यहाँ पर न्यूजीलैंड ने और यहाँ पर पहले बैटिंग करने का फैसला किया था। और आप देख लीजिए यहाँ पर जो यहाँ पर न्यूजीलैंड ने जो अपना स्कोर बनाया था वो निन्यानवे रन बनाया था, वो भी बीस ओवर में। मतलब जो वहाँ की पिच थी वह बॉलिंग पिच थी और इतना आसान नहीं था। तो यहाँ पर जो टीम इंडिया के लिए यह टारगेट दिया गया था सौ रन का, इससे चेस करने में काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ी और यह मैच लास्ट ओवर तक गया, वो भी लास्ट सॉरी पाँच पाँच बॉल तक, मतलब लास्ट ओवर की पाँचवीं गेंद तक यह मुकाबला गया। आप सोच सकते हैं टीम इंडिया ने फाइनली यह टारगेट चेस कर लिया था, लेकिन इतना आसान नहीं था। आप इससे समझ सकते हैं कि यहाँ पर यह पिच कैसी थी। अब यहाँ पर जिस बंदे ने एक करोड़ रुपए विनिंग किए हैं उस बंदे की प्रोडक्शन देख लीजिए पहले तो। चार यहाँ पर ऑलराउंडर, चार बॉलर्स, मतलब आठों बॉलर शामिल किए थे। चार तो यहाँ पर ऑलराउंडर हो गए, इन्होंने सभी ने चार चार ओवर डाले थे अपने स्पेल के, और ये भी जो सभी बॉलर्स हैं इन्होंने भी अपने स्पेल के ओवर डाले थे। सिर्फ यहाँ पर तीन बैट्समैन थे जिसमें ईशान किशन, दीपक हुडा, जी फिलिप्स, बस तीन बैट्समैन थे। बाकी ना तो सूर्य कुमार यादव, डी कॉनवे, जी एफ एल एन, एफ एलान कोई भी शामिल नहीं थे, डी मिचेल्स कोई भी यहाँ पर बैट्समैन शामिल नहीं किया था, ना तो शुभमन गिल। सिर्फ यहाँ पर तीन बैट्समैन शामिल किए थे जिसमें से दो टीम इंडिया के थे, दीपक हुडा, ईशान किशन और जी फिलिप्स हो गए बस। बाकी और कोई बैट्समैन शामिल नहीं किया था। भाई ने इतना बड़ा रिस्क लिया था। तो आज के इस मुकाबले में भी हम ऐसी प्रोडक्शन बनाने वाले हैं। सबसे पहले तो हम बात करेंगे यहाँ पर जो तीसरा t20 मुकाबला खेला जाना है उस पिच पर जहाँ पर यह मुकाबला खेला जाना, उस पिच पर जो एवरेज स्कोर बनेगा वो कितना बनेगा, वहाँ वहाँ की पिच कैसी होगी, बैटिंग पिच की बॉलिंग पिच, क्योंकि जो दोनों मुकाबले खेले गए हैं वो वहाँ पर जो पहला मुकाबला खेला गया था उसमें वो पिच थी क्या, बैटिंग पिच थी, लेकिन उस पिच पर भी जो स्पिन बॉलर हैं उनके लिए खासकर उस पिच पर मदद मिली। और जो दूसरा t20 मुकाबला खेला गया उसमें भी जो खासकर वो तो स्पिन पिच ही थी जो कि लखनऊ में खेला गया था, क्योंकि वहाँ जो बॉल थी वो ज़्यादा स्विंग कर रही थी और जो स्पिन बॉलर थे उनके लिए खासकर महत्व मिली थी। और जो दूसरी इनिंग खेली गई उसमें न्यूजीलैंड ने सभी जो स्पिन बॉलर हैं उनके लिए यूज़ किया। लास्ट में एक ही फास्ट बॉलर के लिए यूज़ किया था, वो थे फर्गूसन। बाकी इन्होंने अपने जो सभी स्पिन बॉलर हैं, जी फिलिप्स, एम ब्रेसवेल, मिचेल सेंटनर खुद कैप्टन, सभी ये जितने स्पिन बॉलर थे सभी के लिए यहाँ पर बॉलिंग करवाई और अच्छा फ़ायदा भी मिला। तो ऐसे ही हम बात करेंगे, लेकिन जो तीसरा या टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाना है, यह पिच यहाँ पर फाइनली यह पिच बैटिंग पिच होने वाली है और इस पिच पर जो मदद मिलेगी वो पेसर बॉलर के लिए मिलेगी और जो एवरेज स्कोर बनेगा वो 170 से लेकर 190 के बीच बनेगा। मतलब वही है कि जो पहले टी ट्वेंटी मुकाबले में जो एवरेज स्कोर बनेगा वही बनेगा और यह लास्ट टी ट्वेंटी मुकाबला भी है और जो भी टीम यह टी ट्वेंटी मुकाबला जीतेगी वह सीरीज जीत जाएगी। तो फाइनली दोनों टीम काफ़ी मेहनत करेंगी इस मुकाबले को जीतने के लिए। तो फाइनली अच्छा स्कोर बनने वाला है, तो हम वैसे ही उसी के हिसाब से प्लेयर चूज़ करेंगे। तो फिर भी हमारे लिए यहाँ पर जो स्पिन बॉलर हैं उनके लिए शामिल करना, क्योंकि जो स्पिन बॉलर का दबाव है वो अभी ज़्यादा चल रहा है दोनों दोनों टीमों के जो बैट्समैन हैं उनके ऊपर। तो हम फाइनली स्पिन बॉलर पर ज़्यादातर फोकस करेंगे और जो फास्टर बॉलर हैं उनके लिए हम कम शामिल करेंगे। चलिए, तो सबसे पहले तो हमने देख लिया एवरेज स्कोर 180 के करीब बनेगा। तो आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर फाइनली आपके लिए विनिंग प्रोडक्शन बना के देने वाले हैं। तो दोस्तों यदि आपने अभी तक चैनल के लिए यहाँ पर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। सबसे पहले तो हम विकेट कीपर देख लेते हैं। विकेट कीपर में है डी कॉनवे, ईशान किशन। तो हम यहाँ पर डी कॉनवे के लिए यहाँ पर डी कॉनवे ने तो यहाँ पर डी कॉनवे ने दो मुकाबले खेले हैं और 119 पॉइंट, जिसमें इन्होंने पहला जो मुकाबला खेला गया था उसमें शानदार 103 पॉइंट दिए थे और ड्रीम इलेवन गेम चेंजर्स रहे थे। लेकिन जैसे कि मैंने आपके लिए बताया कि जो पहला टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया था वो फाइनली वो वह पिच अच्छी थी, शानदार पिच थी वो बैट्समैन के हिसाब से। लेकिन दूसरे मुकाबले में जो पिच थी वो उतनी खास नहीं थी बैट्समैन के हिसाब से, वो बॉलर्स के लिए खासकर मदद मिलनी थी उस पिच पर। लेकिन जो तीसरा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला जाएगा यह फाइनली ये बैट्समैन के लिए यह पिच है, तो हम ज़रूर डी कॉनवे के लिए शामिल करेंगे और यहाँ पर ओपनिंग करने के लिए भी आते हैं डी कॉनवे। यदि आप नहीं करना चाहते शामिल तो कर सकते हैं, लेकिन हमारे हिसाब से यहाँ पर पिच के हिसाब से फाइनली इस पिच पर बैट्समैन के लिए खासकर मदद मिल रही है, तो हम ज़रूर यहाँ पर डी कॉनवे के लिए शामिल करेंगे। इसके बाद ईशान किशन किशन ने भी अभी तक यहाँ पर दो मुकाबले खेले जिसमें महज छप्पन पॉइंट दिए हैं, लेकिन इस मुकाबले में यह ड्रीम इलेवन में डी टी में शामिल रहे और महज उन्नीस रन बनाए थे। लेकिन मैंने जैसे कि आपके लिए कहा कि यह पिच यहाँ पर खासकर बैट्समैन के लिए है, यदि आप ईशान किशन के लिए शामिल नहीं करना चाहते हैं तो नहीं कर सकते, फिर भी हम वैसे भी नहीं करेंगे, इनकी जगह पर हम शुभमन गिल के लिए शामिल करेंगे। इसके बाद हम बैट्समैन बैट्समैन में देख लेते हैं। बैट्समैन में है यहाँ पर Surya Kumar Yadav, G Phillips, F Malan, D Mitchell, Shubman Gill, Deepak Hooda जैसे बहुत सारे ऑप्शन हैं। तो सबसे पहले हम सूर्य कुमार यादव की बात कर लेते हैं। दो मुकाबले खेले, दोनों मुकाबले में यह डी टी में शामिल रहे और एक मुकाबले में जहां पर यह बैटिंग पिच थी, पहले मुकाबले में यहाँ पर शानदार तिरासी पॉइंट दिए थे और जो दूसरा मुकाबला खेला गया इसमें इकतीस पॉइंट, लेकिन यह फाइनली बैट्समैन के लिए शामिल इतनी पिच नहीं थी खासकर। तो यहाँ पर फाइनली यह पिच बैटिंग पिच होने वाली है, तो इसके हिसाब से हम ज़रूर यहाँ पर सूर्य कुमार यादव के लिए शामिल करेंगे। जी फिलिप्स जी फिलिप्स ने भी यहाँ पर दो मुकाबले खेले हैं जिसमें मैं सैंतालीस पॉइंट दिए हैं। जी फिलिप्स कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, लेकिन यदि आप इस मुकाबले में इन्हें शामिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, क्योंकि ये पिछले मुकाबले में इन्होंने शानदार बॉलिंग भी की थी। तो आप इन्हें यदि शामिल करना चाहते हैं तो फाइनली कर सकते हैं, लेकिन फ़िलहाल में हम इन्हें छोड़ देंगे क्योंकि जी फ्लेश कुछ खास नहीं कर पा रहे हैं, तो हम जी फ्लेश के लिए छोड़ देते हैं। और इसके बाद यहाँ पर एफलान एफलान भी कुछ खास नहीं कर पा रहे। महज एक मुकाबले में इन्होंने इकहत्तर पॉइंट दिए थे। यदि आप इस मुकाबले में शामिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। शानदार या पिच तो वैसे भी बैटिंग पिच होने वाली है, तो आप इन्हें ज़रूर शामिल कर सकते हैं। बहुत शानदार बैट्समैन हैं। तो हम यहाँ पर अभी एफ हलान के लिए भी छोड़ देते हैं, एफ हलान के लिए। उसके बाद डी मिचेल्स डी मिचेल्स ने भी यहाँ पर दो मुकाबले खेले हैं और एक सौ एक पॉइंट दिए, जिसमें जो दूसरा टी ट्वेंटी मुकाबला खेला गया उसमें किसी भी बैट्समैन ने कुछ खास नहीं किया। लेकिन पिछले जो पहला मुकाबला खेला गया था बैटिंग पिच थी वहाँ पर, उसमें यहाँ पर शानदार उनसठ रन की इनिंग खेली थी महज इन्होंने तीस बॉलों पर। तो आप यदि उसके हिसाब से यह पिच भी बैटिंग पिच होने वाली यदि आप शामिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। तो फिलहाल में हम डी मिचेल्स के लिए भी छोड़ देते हैं। और इसके बाद शुभमन गिल शुभमन गिल ने दो मुकाबले खेले, कुछ नहीं किया, सिर्फ उनतीस पॉइंट दिए। तो यदि आप शामिल करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन इस मुकाबले में वह शानदार प्रदर्शन कर सकते हैं क्योंकि यह पिच बैटिंग पिच होने वाली है और Shubman Gill finally opening batsman भी हैं, तो आप इन्हें ज़रूर शामिल कर सकते हैं। मैं भी ज़रूर शामिल करूंगा अपनी विनिंग प्रोडक्शन में। और इसके बाद दीपक हुडा दीपक हुडा के लिए भी शामिल नहीं करेंगे। और इसके बाद राहुल त्रिपाठी, यदि आप राहुल त्रिपाठी के लिए शामिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, बहुत तेज़ बैट्समैन हैं। तो फिलहाल में हम इन्हें भी छोड़ देंगे, ये भी कुछ खास नहीं कर पा रहा है। तो इसके बाद हम देखेंगे ऑलराउंडर। ऑलराउंडर में हम सभी के लिए शामिल करेंगे, चारों ऑलराउंडर के लिए। यहाँ पर हार्दिक पांड्या के लिए, मिचेल सेंटर के लिए, एम ब्रिसिबल और सुंदर, क्योंकि चारों बॉलर्स हैं और चारों बैट्समैन हैं। अभी सबसे ज़्यादा जो अहम रोल है इन्हीं चारों ऑलराउंडर का है। तो हमने अभी तक यहाँ पर सिर्फ सात बेस्ट सात प्लेयर शामिल किए हैं, जिसमें यहाँ पर चार टीम इंडिया के और तीन यहाँ पर न्यूजीलैंड के शामिल किए हैं। इसके बाद हम यहाँ पर बॉलर शामिल करेंगे। बॉलर्स में युजवेंद्र चहल एक मुकाबला खेला है, शानदार इन्होंने दो विकेट हासिल, एक विकेट हासिल किया था अपने इस पर के दो ही ओवर डाले थे।
तो ये युजवेंद्र चहल के लिए हम ज़रूर शामिल करेंगे, यदि इन्हें खेलने का वैसा वैसे मौका तो मिलेगा तो हम ज़रूर शामिल करेंगे युजवेंद्र चहल के लिए। और इसके बाद फर्गूसन, फर्गूसन भी कुछ खास नहीं कर पाए तो हम फर्गूसन के लिए फ़िलहाल में छोड़ देंगे। और इसके बाद यहाँ पर कुलदीप यादव, शानदार बॉलर्स हैं कुलदीप यादव, दो मुकाबले खेले हैं शानदार, दोनों में यह डी टी में शामिल रहे कुलदीप यादव, तो हम कुलदीप यादव के लिए टीम इंडिया की ओर से ज़रूर शामिल करेंगे। तो हमने यहाँ पर चार बॉलर शामिल कर लिए बस। अब इसके बाद हमारे लिए किसी के लिए शामिल नहीं करना है, ना ही कोई फास्ट बॉलर ना ही कुछ। यदि यहाँ पर करना है तो एक और बॉलर हम शामिल कर सकते हैं, तो हम तो हम जी फिलिप्स के लिए शामिल कर लेते हैं। इन्होंने पिछले जो टी ट्वेंटी मुकाबला खेला था उसमें इन्होंने अपने स्पेल की चार ओवर डाले थे, तो यदि आप इन्हें शामिल करना चाहते हैं तो जी फिलिप्स के लिए हम फ़िलहाल में शामिल कर लेते हैं। और इसके बाद हमारे लिए एक और कोई शामिल करना है जो कि हम न्यूजीलैंड का ही बॉलर शामिल करेंगे, जिसमें फर्गूसन अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं, या फिर हम बैट्समैन में शामिल कर लेते हैं एफ अलान के लिए, तो एक एफ अलान भी एक अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। तो त्रिपाठी एक अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं, या फिर यहाँ पर ईशान किशन अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। तो हम फिलहाल में यहाँ पर ईशान किशन के लिए ही शामिल कर लेते हैं, क्योंकि हमारी जो प्रोडक्शन है वो बन चुकी है। हम इसके बाद कैप्टन और वाइस कैप्टन चूज़ करेंगे। तो कैप्टन्स में यहाँ पर हमारे लिए सबसे ज़्यादा पहले हम देख लेते हैं किसे बनाया गया, वो है यहाँ पर सुंदर के लिए बनाया गया पंद्रह प्रतिशत, और इसके बाद सूर्य कुमार यादव के लिए इक्कीस प्रतिशत, और अक्षदीप सिंह के लिए तो हमने शामिल भी नहीं किया, तो फिलहाल वैसे भी नहीं करेंगे क्योंकि यह पिच उतनी खास है नहीं बॉलर्स के लिए। हमने स्पिन बॉलर इसलिए शामिल किए क्योंकि स्पिन बॉलर के खिलाफ बैट्समैन के लिए खेलना उतना आसान नहीं है। तो हम कैप्टन बनाएंगे यहाँ पर, वाइस कैप्टन में रखेंगे डी कॉनवे के लिए, और कैप्टन में शुभमन गिल अच्छा ऑप्शन हो सकते हैं। फिलहाल में उन्होंने दो मुकाबले में उनतीस पॉइंट दिए हैं। यदि सूर्य कुमार यादव के लिए कैप्टनसी में रखना है तो उन्हें भी हम कैप्टनसी में रख सकते हैं, लेकिन हम ईशान किशन या शुभमन गिल में से किसी एक के लिए कैप्टनसी में ज़रूर शामिल करेंगे। तो हम यहाँ पर कैप्टनसी में शामिल कर लेते हैं किसे, यदि आप अपने हिसाब से भी कैप्टनसी शामिल कर सकते हैं, लेकिन वाइस कैप्टन रहेंगे डी कॉनवे। तो कैप्टनसी में यहाँ पर हम रख लेते हैं शुभमन गिल के लिए, शुभमन गिल कैप्टनसी रहेंगी। या यदि आप ईशान किशन के लिए करना चाहते हैं तो फाइनली ईशान किशन के लिए भी कैप्टनसी में यूज कर सकते हैं, लेकिन हमारी प्रोडक्शन में यहाँ पर शुभमन गिल रहेंगे कैप्टन और वाइस कैप्टन रहेंगे डी कॉनवे। दोनों ओपनर बैट्समैन हैं। तो फाइनली हमारी विनिंग प्रोडक्शन बन चुकी है दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी इस प्रोडक्शन से फाइनली पैसे विनिंग करने वाले हैं, लेकिन टॉस के बाद आपके लिए जो अपनी प्रोडक्शन रहेगी उसके लिए फाइनली चेंज कर लेना है।